नमस्कार, मैं हूं अंजलि और आप देख रहे हैं बीएनएन न्यूज। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की मुख्य खबर से।
सुंदरगढ़ के खंडाधार में पिकनिक मनाकर बोलेरो से लौट रहे आठ लोग हादसे का शिकार हो गए। यह हादसा सुबह बलांगीर सोनपुर मार्ग पर रंडा गांव चौक पर हुआ था। बोलेरो गाड़ी पूरी तरह से चकनाचूर हो जाने से तीन लोगों की मौके पर ही मौत हो गई। बलांगीर सोनपुर मार्ग पर रंडा गांव चौक पर बुधवार सुबह सुबह एक दर्दनाक हादसा हो गया। इस हादसे में तीन लोगों की जान चली गई है, जबकि पांच लोग गंभीर रूप से घायल हुए हैं। सुंदरगढ़ जिले के खंडाधार में पिकनिक मनाकर एक बोलेरो गाड़ी से आठ लोग लौट रहे थे कि सुबह पाँच बजे यह दर्दनाक हादसा हो गया। हादसा के बारे में सूचना मिलते ही स्थानीय पुलिस मौके पर पहुंची और शव को जब्त कर पोस्टमार्टम के लिए भेजा है और घायलों को इलाज के लिए अस्पताल भेजने के साथ ही हादसे की छानबीन शुरू कर दी है। जानकारी के मुताबिक करीबन पाँच बजे यह हादसा हुआ है। युवक सुंदरगढ़ जिले के खंडाधार में पिकनिक मनाने के लिए गए थे। वहां से लौटते समय रंडा चौक पर किसी बड़ी गाड़ी से इनकी कार की टक्कर होने का अनुमान लगाया जा रहा है। हादसे के बाद बोलेरो गाड़ी पूरी तरह से चकनाचूर हो जाने के साथ ही मौके पर ही तीन लोगों की मृत्यु हो गई है। पांच लोग गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। घायलों को पहले बलांगीर मेडिकल अस्पताल में भर्ती किया गया है, जहां से बुरला मेडिकल को स्थानांतरित कर दिया गया है। सभी मृतकों की उम्र 25 से 26 साल के बीच की है। मृतकों के मृतकों के बीड़ी घाट गांव का भगवान नाग, चिकलबहाल गांव का घनश्याम हाथी शामिल है। घायलों में शिव शंभू बेहेरा, देवू बेहेरा, नीलू भोई, मंटू एवं अन्य एक युवक शामिल है, जिसका परिचय नहीं मिल पाया है। सूत्रों की मिली जानकारी के मुताबिक बोलेरो गाड़ी को हाईवा ने धक्का देने के बाद फरार हो गया है। इसी के चलते यह दुर्घटना होने का अनुमान लगाया जा रहा है।
खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। मिलते हैं फिर ऐसी ही किसी बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए बीएनएन न्यूज।